नमस्ते दीब चोती क्रेशन में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम आपके लिए फिर से लेकर आये हैं UK Special यानि की उत्तर करणड का Special बुत्ती उंडे सामगरी की लिस्ट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं चलिए शुरू करते हैं यहां पर मैंने लिया है एक कप Society Rex आप दूसरा चामल भी ले सकते हैं लेकिन Society Rex से स्वाद अच्छा बढ़ता है एक कप चामल के लिए तीन कप पानी और आदा चम्मच नमक डालकर मैंने पका लिया है देखिए पकाने के बाद तीन बॉल जितना हो गया है ये देखिए ऐसा smash होना चाहिए उस तरह से आप पका लिजिए इसमें हम डालेंगे दही दही बहुत ज़्यादा खटा नहीं रहना चाहिए नॉर्मल दही रहना चाहिए दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे मलई मले ये डालने से क्रीमी मूँ में बहुत अच्छा लगता है दोस्तों जरूर डालिएगा स्किप मत करिए अब मैंने इसमें गार्लिक डाला है थोड़ा क्रश कर लिया है आप चाहिए तो चौप भी करकर डाल सकते हैं और थोड़ा सा धनिया पता नमक आप आज़स्ट कर लिजिए पहले भी डाल कर पकाया तो थोड़ा अभी टेस्ट करकर आज़स्ट कर लिजिए बाद में पुदीने के पत्ते मिक्स कर लिजिए अच्छे से हातों से थोड़ा मसल मसल कर मिक्स करें उसे स्वाद अच्छा बढ़ता है अब थोड़ा हम बुत्ती उंडी के बारे में थोड़ा हम जान करें ले लेंगे बुत्ती उंडी का मतलब है बुत्ती यानि कि हम एक गाउं से दुसरे गाउं जाते हैं तो जो खाने के लिए हम ले कर जाते हैं उसे बुत्ती कहा जाता है और उंडे का मतलब है लड़ू यानि कि हम इसे लड़ू का शेप देने वाले हैं तो उसे कहा जाता है उंडे यानि कि यह उत्तर करनाड का की स्पेशल रेसिपी है इसलिए इसे बुत्ती उंडी कहा जाता है दोस्तों और दही चावल खाने के तो बहुत सारे फायदे हैं जै के जमाने में इस तरह से उंडे बना लेकर जाये करते थे दीखे इसमें मेंने थोड़ा सा अनारदाना मिक्स कर लिया है और इसे एक बड़ा साइज लड़ू बना लिया है आप अपने पसंद के अनुसार चोटे बड़े लड़ू बना लीजी आप देखिए दोस्तों तक आपने हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेर करिए दोस्तों और कमेंट करना न भूलिए दोस्तों देखिए बुत्ती उंडी रेडी हो गया है खाने के लिए अगर आप खाने से पहले थोड़ी देर फ्रिज में रख चाहते हैं तुम रखिए और भी इसका स्वाद बढ़ता है दोस्तों खाते रहिए दोस्तों बनाते रहिए दोस्तों और हमारे चानल को देखते रहिए दोस्तों फिर मिलेंगे और एक नहीं वीडियो के साथ तब तक दिजिया अनमती धन्यवाद